हाँ तो भाई क्या हाल चाल है सभी के? यार बहुत दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ और एग्ज़ाम से पहले बना रहा हूँ आपके वीडियो। थंबनेल आपने देख लिया होगा, एमटीएस के बारे में होने वाला है, क्या कैसे आपको चीज़ें करनी है एग्ज़ाम में। पिछला आपका जो मई जून में हुआ है उसमें बहुत सारी जो गलतियाँ की थी बच्चों ने, आपको वो रिपीट नहीं करनी है। मैंने तब वीडियो तब बनाई थी जब एग्ज़ाम हो गया था उसके बाद, लेकिन अब सारा कुछ पता है, बच्चों के रिव्यूज़ हम ले चुके हैं कि भाई कहाँ गलतियाँ कर रहे थे वो। तो इस बार भाई जो मेरी वीडियो को देख के जाएगा स्किप मत कर देना वीडियो को भाई, डेफिनेटली आपके हेल्पफुल होने वाली है। एग्ज़ाम देने के बाद मुझे बात करना आप, ठीक है। पढ़े आप सब वो सब कुछ मतलब जो जितना हो सकता है वो आप पढ़ चुके हो। एक तारीख से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हैं। अब आपकी अप्रोच वहाँ पे क्या होनी चाहिए एग्ज़ाम अटैम्प्ट करने की, वो भाई बहुत मैटर करती है अपने आप में, अगर आप समझते हो मेरी बातों को। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो पहला देखो भाई जीएस से स्टार्ट करते हैं। जीएस में आपको ज़्यादा कोई कंफ्यूजन और वो क्रिएट नहीं करना है, ठीक है। अगर आपने पढ़ रखा है क्वेश्चंस, अगर आपने क्वेश्चन पढ़ रखा है तो आपको आता है और अपने आप पे कॉन्फिडेंट रहना, ठीक है। और इधर उधर तो देखना ही मत, क्योंकि उसमें टाइम ज़्यादा मिलता है ना, वहाँ पे आप वहाँ पे आप हार सकते हो। अगर टाइम ज़्यादा मिल रहा है आपको तो आपको सोचने का भी टाइम ज़्यादा मिलेगा, और जहाँ आपने ज़्यादा सोचा और वहीं आपका क्वेश्चन गलत हो गया, ऐसा हो रहा है भाई, ऐसा चलता आ रहा है। इसमें टाइम इतना है कि बच्चा दोबारा सोचने पे मजबूर हो रहा है, ठीक है। अब देखो जीएस में आपको अटेम्प्ट कैसे करना है, 25 क्वेश्चंस आएंगे आपका। रीजनिंग और मैथ को भी साइड में करो, क्वालिफाइंग है, आराम से कर जाओगे, थोड़ा बहुत पढ़ लेना, अभी नहीं पढ़ा है तो ठीक है, मेन मेन टॉपिक देख लेना, ठीक है, रीजनिंग के उसी से हो जाएगा। जीएस में शुरुआत करोगे तो पहले क्वेश्चन से 25 क्वेश्चन तक आने में आपको कहीं भी रुकना नहीं है बीच में। अगर आपको लग रहा है दो क्वेश्चन में डाउट है या फिर आपको तीन क्वेश्चन में डाउट है, छोड़ दो, नेक्स्ट टाइम में उसे अटेम्प्ट करो। जो 100% आ रहे हैं, 15, 16, 17, 18 जितने भी आ रहे हैं, एक बार में कर दो सारे, ठीक है। उसके बाद आप आओ इंग्लिश पे। इंग्लिश में कैसे अटेम्प्ट करना है, इंग्लिश में आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, पहला क्वेश्चन किया, दूसरा क्वेश्चन किया, तीसरा तीसरा क्वेश्चन ऐसा आ गया, आपको थोड़ा सा उसमें डाउट हो रहा है कि भाई वोकैब आ गई है, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, दो मतलब, मतलब जो रेंज ऑफ वोकैब में आ रहे हैं दोनों सेम लग रहे हैं मुझे, तो वहाँ पे आपको कंफ्यूजन क्रिएट होगा। लेकिन कंफ्यूजन क्रिएट होने से पहले ही आपको आगे बढ़ जाना है, उसको क्वेश्चन को फिलहाल छोड़ देना है। मैं आगे बताऊंगा क्या करना है, ऐसे क्वेश्चन का कैसे करने हैं, फिलहाल छोड़ देना है। और एक और बात, जो आप टिक लगाते जा रहे हो ना भाई, एक बार में देख के कंफर्म, बस उनको ज़्यादा उनके बारे में सोचना ही नहीं है, तो आपको कुछ सोचना ही नहीं है। आपने लगा दिया पहली बार में टिक, आपका 100% सही जाएगा, मैं बता रहा हूँ ये चीज़, ठीक है। आपको ज़्यादा उसमें सोचना नहीं है, दोबारा में कैसे आना है, कैसे चीज़ें रहेंगी वो अभी बताऊँगा, ठीक है। ऐसे करके चलता है ना, 25 क्वेश्चन हो जाए आपके, ठीक है। दोबारा बता दे रहा हूँ, जो क्वेश्चन आपने डाउट हो रहा है ना, थोड़ा सा भी क्रिएट हो रहा है, उसे बढ़ने ही मत दो, उसे स्किप कर दो तुरंत, इंग्लिश में भी, ठीक है। ऐसे ही आपको जीएस में करना है, क्योंकि भाई टाइम ज़्यादा है तो आपको ये नहीं करना है कि भाई एक एक क्वेश्चन को आप इतना ज़्यादा सोच रहे हो कि आप खुद कंफ्यूजन में आ रहे हो। और अगर होता है ना थोड़ा सा अगर आप इधर उधर भी देख रहे हो, उसने थोड़ा सा बता दिया नहीं यार ये नहीं है वो नहीं है, क्योंकि टाइम बहुत है भाई, ठीक है। तो थोड़ा सा भी अगर आप आपके बगल में बैठा है उस पर भरोसा मत करो, अपने आप पे भरोसा करो। अगर आप नए हो, ठीक है, तो आपके लिए जरा ज़्यादा ज़रूरी है ये चीज़, क्योंकि जो पुराने होते हैं उनको पता होता है भाई कि हम जो करके आ रहे हैं हमें पता है वो सबसे बेस्ट होता है। गलत जाते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे ही, और ऑफलाइन में ये चीज़ें ज़्यादा होती हैं, खैर ऑनलाइन में इतना नहीं होता। अब आप दूसरी बार आओगे तो दूसरी बार में आपको कैसे क्वेश्चन को देखना है, कैसे उसको परखना है, वो बहुत ज़्यादा मैटर करेगा आपके सिलेक्शन में। तो भाई देखो भाई, चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ वो दिल से बता रहा हूँ। आपका एग्ज़ाम आने वाला था, टाइम नहीं था, फिर भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि भाई जो भी बच्चे देख रहे हैं मेरे को या फिर सब्सक्राइबर हैं उनकी कहीं ना कहीं हेल्प हो जाए, ठीक है। तो उससे आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा मैं जीएस की बुक के बारे में बताने वाला हूँ। एमटीएस की ही बुक है ये, किरण पब्लिकेशन की। इसमें टीसीएस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारे हैं, तीन साल के मिल जाएंगे। मैंने पहले भी बोला था परचेस कर लो भाई, अभी नहीं किया तो फटाफट कर लो यार, रुके क्यों हो अभी तक, ठीक है। क्योंकि इसमें भाई जितनी आपको प्रैक्टिस कर लो ना, इसको अगर आपने कर लिया तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल है ना भाई यहाँ से यहाँ आ जाएगा। तो मैं इसीलिए बोलता हूँ कि प्रैक्टिस ज़रूरी है, भले ही आपने पूरा पढ़ रखा है। तो ये आप बुक फटाफट परचेज कर सकते हो, अभी नहीं तो नेक्स्ट एमटीएस में आपके काम आने वाली है। इस बुक का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, फटाफट वहाँ पे क्लिक करो और देख सकते हो रिव्यूज बच्चों के कैसे हैं और बाय कर सकते हो। बात कर रहा था आप रिपीट करोगे उसे दोबारा आओगे तो आपको क्या करना है, क्वेश्चन आपने जो टिक लगा ली है केवल उनको एक बार देख लेना है, कहीं आपने सिली मिस्टेक तो नहीं कर दी है उसमें, ठीक है।
अलग अलग
वैसे तो बहुत कम चांसेस होते हैं, एक दो क्वेश्चन में ही चांसेस होते हैं सिली मिस्टेक के, वैसे नहीं होते। तो आपको ये देख लेना है सिली मिस्टेक कर दिया या नहीं।
बढ़िया है मत था तो खट्टी बेचा है।
फिर उसके बाद वो क्वेश्चन देखने जो आपने स्किप कर दे कर दिए थे, चार छः जो भी हैं स्किप कर दिए थे डाउट की वजह से।
बढ़िया है ये सब्जेक्ट हाइजीनिक तो है वो है।
अब उनको आराम से तसल्ली से आपको ये देखना है, हाँ भाई कॉन्सेप्ट देखना है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है तो वोकैब वाला क्वेश्चन है तो जो नियरेस्ट वर्ड है उसको कोशिश करना है फाइंड करने की, ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है।
ना है ये दुकान। ये है
अगर आपको बिल्कुल ही समझ में नहीं आ रहा इसमें क्या हुआ, आप इसके भी कर सकते हो।
वेजिटेरियन।
मेरी बात मानो, वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग है, ओवर कॉन्फिडेंस में बच्चे डूब जाते हैं, ठीक है। तो ये कोई नहीं बताएगा लास्ट टाइम पे आपको जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, जो एग्जाम में हॉल में रियल में बच्चे फील करते हैं और उनके एग्जाम बेकार हो जाता है, उसी वजह से ये चीज़ें हैं। ऐसे ही आपको जीएस में करना है जैसा इसमें किया था। जीएस में आपको क्या है, जीएस में चीज़ें आपको जो पढ़ रखी होती है ना वो कहीं ना कहीं इसमें टच करती हैं आपको, माइंड में स्ट्राइक करती है, हाँ भाई ये पढ़ रखा है, मेरे मेरे को लग रहा है भाई ये होना चाहिए इसका, और वो एक्चुअल में आप घर आके देखोगे ना भाई वही होता है मोस्ट ऑफ केसेस में। अगर आपको लग रहा है डाउट है दो में, अगर आप ज़्यादा उसमें फंसोगे, ज़्यादा सोचोगे और मतलब टू मच होता है, टू मच थिंकिंग करोगे उसके बारे में, तो आपको इतना नहीं सोचना है कि भाई आपने ज़्यादा मतलब हौच पौच कर लिया, कंफ्यूजन क्रिएट कर लिया अपने माइंड में, तो वो नहीं करना है। सिंपली आपको एक फ्लो में आपको देखते जाना है, जो स्किप किए हैं और जो कर दिए हैं उनको ये देखना है कि कहीं इसलिए मिस्टेक तो नहीं कर दी है, जो मैंने लगाया था एक्चुअल में उसी पर तो टिक हुआ है ना, तो ऐसे करके आपको देखना थोड़ा सा। बाकी आई होप आप समझ गए होंगे। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट में बता देना। ये भाई स्ट्रिक्टली फॉलो करो। अगर आपने आ, कोई पॉइंट मिस कर दिया तो दोबारा देख लो वीडियो को, ये काम आएगी आपके एग्जाम में। और ये वीडियो तभी याद आएगी आपको जब आप एग्जाम दे रहे होगे और बाहर निकलोगे। मैं बता रहा हूँ अब भी आप में से बहुत सारे बच्चे यही गलती करेंगे, क्वेश्चन के ऑप्शंस को चेंज करके आएंगे अपने जो लगा दिए हैं और उनके क्वेश्चन गलत जाएंगे वो। ये देख लेना, अब भी आप मिस्टेक करोगे आप में से बहुत सारे बच्चे, लेकिन मैंने वीडियो बना दिया है, फ़र्ज़ बनता है। बाकी अगली वीडियो में मिलता हूँ, खुश रहिए, धन्यवाद एंड हैप्पी रक्षाबंधन।